Hello guys, this is NAVNEET MAHANT. आज हम डिस्कस करने वाले हैं डिवीज़न एंडोप्टेरिगोटा के बारे में। जैसे कि हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया था कि क्लास इंसेक्टा को दो सब क्लास में डिवाइड किया गया है, टेरिगोटा एंड एप्टेरिगोटा। और सब क्लास टेरिगोटा को दो डिवीज़न में डिवाइड किया गया है, वो है एंडोप्टेरिगोटा एंड एक्सोप्टेरिगोटा। आज का हमारा टॉपिक है Division Endopterygota. Division Endopterygota के अंतर्गत टोटल नौ ऑर्डर्स आते हैं, जिनमें से पहला ऑर्डर है ऑर्डर न्यूरोप्टेरा। ऑर्डर न्यूरोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं lacewings, ant lions, dobson flies, elder flies etcetera. Order Neuroptera के अंतर्गत आने वाले कीट परभक्षी किस्म के होते हैं। ये अन्य जीवों का शिकार कर उनका भक्षण करते हैं। इनका एंटीनी लंबा तथा शूकाकार होता है तथा इनका मुखांग काटने एवं चबाने वाले होते हैं। इनका पंख पूर्ण विकसित तथा मेम्ब्रेनस होता है, जिस कारण इनके पंखों का सिरा विन्यास आसानी से देखा जा सकता है। जो अगला ऑर्डर है वह है ऑर्डर कोलियोप्टेरा। ऑर्डर कोलियोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं बीटल्स या वीविल्स। कोलियोज that means होता है शीत, शीत मतलब कवच। ऑर्डर कोलियोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीटों का अग्र जोड़ी पंख इलाइट्रा के रूप में मॉडिफाइड होता है, जो कि काफ़ी कठोर होता है, और अग्र जोड़ी पंख इनके शरीर तथा पिछली जोड़ी पंख को ढककर उनकी रक्षा करने के काम आता है। ऑर्डर कोलियोप्टेरा क्लास इंसेक्टा का सबसे बड़ा ऑर्डर होता है। हम कह सकते हैं कि ऑर्डर कोलियोप्टेरा में सबसे अधिक कीट आते हैं। ऑर्डर कोलियोप्टेरा के कीटों का बाह्य कंकाल अत्यधिक कठोर होता है। इनमें मुखांग काटने एवं चबाने वाले होते हैं। ये उड़ने के लिए अपनी पिछली जोड़ी पंख का उपयोग करते हैं, जो कि मेम्ब्रेनस होता है। इनका पिछली जोड़ी पंख फोल्ड होकर इलाइट्रा अर्थात पहली जोड़ी पंख फ्रंट पेयर ऑफ विंग के नीचे छिपा हुआ होता है। जो अगला ऑर्डर है वह है order Strepsiptera. Strepsi that means होता है टर्न्ड या ट्विस्टेड, that means मुड़ा हुआ। इस ऑर्डर के अंतर्गत आने वाले कीट हैं स्टाइलोपिड्स। ये पैरासिटॉइड टाइप के इंसेक्ट्स होते हैं। इनका पंख कुछ इस प्रकार से मुड़ा हुआ होता है। इनका पंख काफ़ी चौड़ा तथा काफ़ी बड़ा होता है और हम कह सकते हैं कि इनमें सिर्फ एक जोड़ी पंख या दो पंख पाए जाते हैं, क्योंकि इनका जो अग्र जोड़ी पंख होता है वो हाल्टर्स के रूप में मॉडिफाइड होता है। ये काफ़ी तेज उड़ने वाले कीट होते हैं, इस कारण इनके शरीर को हवा में बैलेंस बनाने के लिए अग्र जोड़ी पंख जो हाल्टर्स के रूप में मॉडिफाई होता है वो बैलेंस बनाने के काम आता है। इनमें एंटीनी चार से सात सेगमेंटेड पत्राकार होता है तथा इनमें संयुक्त नेत्र पूर्ण विकसित होते हैं।
जो अगला ऑर्डर है वो है ऑर्डर मिकोप्टेरा। मिको शब्द का अर्थ होता है लंबा और टेरा that means wing, पंख। मिकोप्टेरा ऑर्डर के अंतर्गत आने वाले कीटों का पंख काफी संकरा तथा लंबा होता है। इनका मुखांग काटने एवं चबाने वाले होते हैं। ऑर्डर मिकोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट भी परभक्षी किस्म के होते हैं। इसके उदाहरण हैं स्कॉर्पियन फ्लाइज। इनमें पांच सेगमेंटेड टर्साई पाए जाते हैं। ऑर्डर मिकोप्टेरा के कुछ स्पीसीज के मेल का जेनाइटल ऑर्गन अत्यधिक विकसित होने के कारण वो पूंछ के समान स्ट्रक्चर बनाता है तथा इनका उदर काफी फैला हुआ तथा मोटा होता है। अगला जो ऑर्डर है वो है ऑर्डर डिप्टेरा। ऑर्डर डिप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं मक्खियाँ, मच्छर, मिज एटसेट्रा। डाई that means होता है दो। हम कह सकते हैं कि ऑर्डर डिप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीटों में सिर्फ दो पंख अर्थात एक जोड़ी पंख पाए जाते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से ऑर्डर स्ट्रेप्सिप्टेरा का अग्र जोड़ी पंख हाल्टर्स के रूप में मॉडिफाई होता है, उसी तरह से ऑर्डर डिप्टेरा के कीटों का पिछला जोड़ी पंख हाल्टर्स के रूप में मॉडिफाई होता है। ऑर्डर डिप्टेरा के कीट भी काफ़ी अधिक तेज उड़ने वाले होते हैं, इस कारण इन्हें हवा में बैलेंस बनाने के लिए हाल्टर्स की आवश्यकता होती है। इनका एंटीनी धागाकार, शूकाकार या शूकधारी हो सकता है। इनका जो मुखांग होता है वो चूसने वाले होते हैं। इनमें टारसाई पांच सेगमेंटेड होते हैं। जो अगला ऑर्डर है वो है ऑर्डर साइफोनेप्टेरा। साइफोनेप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं फ्लीज। साइफन that means होता है ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर और एप्टेरा that means होता है विंगलेस या बिना पंख वाले, क्योंकि फ्लीज जो है बिना पंख वाले कीट होते हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया है कि कुछ कीट जो वर्तमान में पंख रहित हैं परंतु इनके पूर्वज पंखिया हुआ करते थे। फ्लीज भी कुछ इसी प्रकार के कीट होते हैं। ये बाह्य परजीवी किस्म के कीट होते हैं जो मैमल्स के स्तनधारी पशुओं के खून चूसते हैं। इनका जो मुखांग होता है ये चुभाने एवं चूसने वाला होता है। इनका पिछला जोड़ी पैर जंप करने के लिए, कूदने के लिए मॉडिफाइड होता है। ये काफ़ी अधिक तेज, काफ़ी तेज जंप करने के लिए पहचाने जाते हैं। जो अगला ऑर्डर है वह है ऑर्डर लेपिडोप्टेरा। ऑर्डर लेपिडोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं तितलियां तथा शलभ। लेपिडो that means होता है स्केल्स।
ये जो इंसेक्ट्स होते हैं बटरफ्लाइज और मोथ्स, इनका पूरा शरीर तथा पंख स्केल्स से ढका हुआ होता है, जिस कारण आ, हम इन्हें लेपिडोप्टेरा ऑर्डर में रख सकते हैं। ऑर्डर कोलियोप्टेरा के बाद सबसे बड़ा ऑर्डर ऑर्डर लेपिडोप्टेरा ही है तथा कृषि के क्षेत्र में सबसे अधिक हानि पहुंचाने वाला ऑर्डर भी ऑर्डर लेपिडोप्टेरा है। इनका जो मुखांग होता है वो साइफनाकार होता है। इनका एंटीनी विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं, जैसे कि गदाकार, कंघाकार, द्विकंघाकार या दंताकार। ये जो कीट होते हैं इनका अग्र जोड़ी पंख पिछली जोड़ी पंख के अपेक्षा काफ़ी बड़ा तथा चौड़ा होता है तथा त्रिभुजाकार होता है। जो अगला ऑर्डर है वह है order Trichoptera. Trichos that means होता है हेयर या हेयर लाइक स्ट्रक्चर और टेरा that means होता है विंग। हम कह सकते हैं कि ऑर्डर ट्राइकोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीटों का पंख पूरी तरह से रोम जैसे संरचनाओं से ढका हुआ होता है। इनका एंटीनी सूखाकार होता है तथा इनमें मुखांग नहीं पाए जाते, जिस कारण वयस्क होने के पश्चात ये भोजन नहीं कर पाते और वह कुछ ही घंटों की इनकी वयस्क होने के बाद कुछ ही घंटों तक ही जीवित रहते हैं। जो अगला ऑर्डर है वह है ऑर्डर हाइमेनोप्टेरा। ऑर्डर हाइमेनोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं चींटियाँ, wasp, bees, sawflies, hornets etcetera. Order Hymenoptera के अंतर्गत आने वाले कीटों का जो पंख होता है ये मेम्ब्रेनस होता है। ऑर्डर हाइमेनोप्टेरा की एक और विशेष पहचान होती है जो है इनका डंक, जो ये अपने शत्रुओं को खुद से दूर रखने तथा शिकार पकड़ने के लिए उपयोग करते हैं। इनमें संयुक्त नेत्र पूर्ण विकसित होता है तथा इनका टार्साई पांच सेगमेंटेड होता है। इनका मुखांग विभिन्न प्रकार के हो सकता है, जैसे सकिंग टाइप, चीविंग टाइप या फिर like licking type etcetera. Order Hymenoptera के कीट अधिकांशतः कृषि के क्षेत्र में लाभदायक होते हैं, जिनमें से मुख्य है मधुमक्खी तथा कुछ वेस्प, क्योंकि वेस्प हानिकारक कीटों का शिकार कर उनका भक्षण करते हैं। इस प्रकार ये कृषि के क्षेत्र में लाभदायक होते हैं। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।